मेरे यूट्यूब चैनल यूजिसिनेट जियारा फिस्ट्री में आज फिर से आप सभी का स्वागत है और आज मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूँ वैदिक काल से रिलेटेड कुछ महत्पूर्परसनों की स्रंकला को जो आपके लिए एक्जाम के पॉइंट और व्यू से क पॉस्टन है चंदोग्य उपनिशद में कितनी आसरमों का उल्लेख मिलता है यह हमें बता ना इस्टुटेंट्स तो बी जो है ग्रेक्ट आंसर होगा तीन आसरमों का नेक्स्ट कोस्टन देखते हैं निम लिखित में से किसके द्वारा पंच महायगों का अनुस्ठान संप संपादित किया जाता था बी जो है correct answer होगा students ग्रहस्त आर्यों द्वारा जो ग्रहस्त आर्यों थे उनके द्वारा पंच महा यगों का जो अनुस्ठान है वो संपादित किया जाता था नेक्स कोश्चन देख लेते हैं मनुस्मृति में विवा के कितने परकारों का उलेक किया गया है जो मनुस्मृति है उसमें विवा के कितने परकारों का उलेक है डी जो है correct answer होगा students आठ आठ परकार के विवाहों का मनुने मनुस्मृति के अंदर उलेक किया है नेक्स कोशन देखेंगे निम लिखित में से सत्यक अथन का चैयन कीजिए जो मतलब इसमें कैरेक्ट है आंसर उसको हमें चूज करना है तो डी जो है कैरेक्ट आंसर है स्टुडेंट्स उप्युक्त सभी तीनों ही ओप्शन जो दिये गए हैं इसमें A, B, C तीनों ही जो है कै लेते हैं तो देत्र ही सहीता से दास दाश्यों को उपहार स्वरूप दे जाने की परता थी ढाइं बी kalo 1 जो है ंदो ही जो है और स्ट रकार क把 डाश्यों का उल्लेक की अ गया है यह बी करेक्ट है सी जो है चोल सामराज्य में देवदासी पर्था वैदास पर्था के परमान मिले हैं ये भी correct है तीनों ही जो है उप्षन है correct है तो D जो है correct answer होगा students next question देखेंगे सर पर्थम किस उपनिशद में चार आस्रमों का वर्णन मिलता है कौन सा उपनिशद है जिसमें चार आस्रमों का आस्रम जो है चार हमारे उनका वर्णन हमें मिलता है तो D जो है correct answer होगा students जबालो उपनिशद जबालो उपनिशद में चार आस्रमों का हमें वर्णन मिलता है next question देखेंगे सोची एक को सोची दोस के साथ सुमेलित करना है और नीचे दिये गए कूटों में से सही उत्तर का चेयन करे रिगव्यादिक नदिया और एक तरफ दी गई है आधूनिक नाम कुछ नदिया जो प्राचीन में रिगव्यादिक काल में कुछ नदियों के नाम ह onter के क्या है हमें रिहें हैं ंदियों हमें मिलाना विश्तता कर में कि वितस्ता का नाम क्या है वितस्ता का होगा जहल मादूनिक नाम विपासा का वियास पुरोष्णी पुरुष्णी को रावी न दी और कुम्भा को काबूल न दी तो ऐसे correct answer होगा B students next question देखेंगे सामवेद के मंत्र निम लिखित में से किस देवता को समर्पित है जो सामवेद है हमारा third वाला वेद है सामवेद उसके जो मंत्र है वो किस देवता को समर्पित है तो A जो है correct answer होगा student सूर्य है सूर्य देवता को सामवेद के मंत्र समर्पित है next question देख लेते है सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित करना है और नीचे दिएगे कोटो में से सही उत्तर का चेन करे एक तरब उपवेद है और एक तरब उसके परवर्तक है तो correct answer होगा C C जो है correct answer students आयूर्वेद आयूर्वेद के जो परवर्तक है वो है परजापती धनूर्वेद के हैं विश्वामीत्र गंधर्वेद के हैं नारद और सिल्प वेद के हैं विश्कर्मा तो C जो है correct answer होगा next question देखेंगे गंधर्वेद काल में समाज का विभेदी करण की साधार पर आरंब हुआ था जो गंधर्वेदी काल है उसमें समाज का विभेदी करण की साधार पर किया गया था तो C जो है correct answer होगा वेवशाय के आधार पर वेवसाय के आधार पर दिख्वयादी काल में समाज को परगी करत किया गया नेक्स कोश्चन देखेंगे निम लिकित में से सत्य कथन का चेयन कीजिए इसमें से जो सही है जो करेक्ट है उसका हमें चेयन करना है तो डी जो है टी करेक्ट आंसर होगा स्टुडेंट सुप्युक्त सभी इसमें जो तीनों ऑप्चन दिये गई है वे तीनों ही सही है देख लेते हैं दिख्यादी काल में प्रत्वी जगत की माता थी धीक्रेख्ट बात है नेक्स कोशन देखेंगे सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित करना है और नीचे दिये गए कूटो में से सही उत्तर का चैन करना है आधोनिक नाम दिये गए हैं और प्राचीन समय में उनको क्या कहते थे किस नाम से बुकारते थे वो दिये गए जिसे एक तरफ गाएं गाएं को एगन्या कहा जाता था नाम आरने योग्या एगन्या का मतलब होता है नाम आरने योग्या राजा को गोपता धनी व्यक्ति गोमत पुत्री पुत्री को दुहीता पुत्री को प्राचीन टाइम में दुहीता कहते थे तो ए जो है correct answer होगा students next question देख लेते हैं लिगवेद के एक मंत्र में त्रियंब कम सब्द का प्रियोग निम लिखित में से किस देवता के लिए किया गया है ए जो है correct answer होगा students सिव, सिव के लिए त्रियंब कम सब्द का प्रियोग किया गया है रिगवेद के एक मंत्र में नेक्स कोशन देखेंगे रिगवेदिक देवता इंद्र से संबंदित सत्य कथन का चैन कीजिए जो रिगवेदिक देवता थे इंद्र उससे संबंदि जो उनसा कथन इसमें सही है डी जो है correct answer होगा students उप्यूक्त सभी तीनों ही कथन इसमें सही दिये गए हैं रिगवेद में सबसे महत्मून देवता थे इंद्र ये भी राइट है रिगवेद में इंद्र पर 250 सुक्त है ये भी राइट है इंद्र को वर्षा का देवता माना गया है ये भी राइट है तो तीनों ही जो है correct answer है तीनों ही जो है option correct है तो डी जो है correct answer होगा students next question देखेंगे सूची एक से सूची दो के साथ सुमेलित करना है और नीचे दिये गए कूटों में से सहुत्तर का चेयन करना है एक तरफ विद्वानों के मत दिये गए है और जो दूसरी सुची है उसमें आरियों का निवासस्थल क्या था कि किस विद्वान ने आरियों का निवासस्थल क्या माना है ये हमें देखना है इसका जो correct answer होगा students वो होगा C देख लेते हैं कैसे बाल गंगा धर तिलक ने कहा है कि आरियों आर्क्टिक परदेश से आये थे और सामी देयानंद सरश्वती ने माना है तिब्बत से विलियम जोन्स ने यूरोप से और मैक्स मूलर जो है वो क्या कहते हैं कि मध्ध है इस्या के निवासी थे तो C जो है करेक्ट आंसर होगा नेक्स कोशन देखेंगे निम लिखित में से रिगवेद के किस मंडल को सो मंडल कहा गया है रिगवेद का कौन सा मंडल है जिसको सो मंडल कहा गया है तो B जो है करेक्ट आंसर होगा स्ट्टेंट्स नोगा मंडल जो नोगा मंडल है रिगवेद का उसे सो मंडल कहा गया है नेक्स्ट कोशन देखेंगे सूची एक से सूची दो के साथ सुमेलित करना है और नीचे दिये गए कूटों में से सही उत्तर का चयन करना है एक तरफ पनीशत दिये गए और एक तरफ कोशन देखेंगे जो है करेक्ट आंसर होगा स्टुडेंट्स चंदोग्य उपनिशद सामवेद ब्रह दारनायक उपनिशद यजुरवेद एत्रिये रिगवेद और मांडुक्य अथरवेद बी जो है करेक्ट आंसर है सामवेद के अध्यता को निम लिखित में से क्या कहा जाता था जो सामवेद का रिशी होता था उसको क्या कहते थे तो बी जो है करेक्ट आंसर होगा उद्गाता उद्गाता जो है सामवेद के अध्यता को कहा जाता था और रिगवेद का जो रिशी होता था उसको कह देते होर नेक्स्टकोशन देखेंगे रिगवेद में माता सब्द का उलेक कितनी बार किया गया रिगवेद में माता सब्द का उल्लेक डी जो है correct answer होगा students 234 बार 234 बार रिगवेद में माता सब्द का उल्लेक किया गया है Next question देखेंगे रिगवेद की सरवधिक पवित्र नदी निम लिखित में से कौन सी थी जो सबसे ज़्यादा पवित्र नदी थी ए जो है correct answer है students सरश्वति सरश्वति नदी जो है रिगवेद की सबसे पवित्र नदी मानी गई है Next question देखेंगे रिगवेद के मंतरों का पार्ट करने वाले पुरोहित को निम लिखित में से क्या कहा जाता था जो रिगवेद के मंतरों का पार्ट करने वाले पुरोहित थे उनको क्या कहते थे बी जो है correct answer है सामवेद का जो संकलन है वो रिगवेद पर आधारीत है नेक्स्ट कोशन राज सुवय यग का सर पर्थम उले किस ब्रहामन में मिलता है राज सुवय यग का सबसे पहला उले किस ब्रहामन में मिलता है दी जो है करेक्ट आंसरोगा स्टुडेंट्स एत्रे ब्रहामन में एत्रे ब्रहामन नेक्स्ट कोश्चन देख लेते हैं असमीद यग का आयोजन निम लिखित में से किन उदेशों की प्राप्ति हेतु किया जाता था जो असमीद यग किया जाता था वो किन उदेशों की प्राप्ति के लिए किया जाता था तो C जो है correct answer होगा students राजनेतिक विस्तार के लिए राजनेतिक विस्तार के लिए असमीद यग का आयोजन किया जाता था नेक्स्ट कोश्चन देखेंगे निम लिखित में से किस यग में गोडे की बली दी जाती थी ए जो है correct answer students असमेद यग में असमेद यग जो है उसमें गोड़े की बली दी जाती थी next question देखेंगे उत्तरवैदिक काल में राजा अपने कर्तव्यों के संपादन में निम लिखित में से किन की साहिता लेते थे उत्तरवैदिक काल में राजा अपने कर्तव्यों के संपादन के लिए निम लिखित में से किन की साहिता लेते थे जो है correct answer होगा उप्यूक्त सभी की पुरोहित, सैनापती और उचकोटी के अधिकारी तीनों की help लेते थे next question देखेंगे उत्तरवैदिक काल का सामाज कितने वर्णों में विभाजित था जो उत्तरवैदिक काल है उनका जो सामाज था वो कितने वर्णों में विभाजित था सी जो है correct answer होगा students चार वर्णों में चार वर्णों में उत्तरवैदिक काल का सामाज जो है बटा हुआ था नेक्स्ट कोस्टन देखेंगे और यह कोस्टन जो है लास्ट कोस्टन है आज का गोत्र पर्था निम लिखित में से किस काल में स्थापित हुई गोत्र पर्था जो थी वो कौन से काल में स्थापित हुई है तो डी जो है करेक्ट आंसर होगा स्टुडेंट्स उत्तर वैदिक काल में उत्तर व्यादिक काल में गोत्र पर्था जो है वह इस्थापित हुई थी तो स्टुडेंट्स आज की वीडियो में हमने व्यादिक काल से रिलेटेड काफी कोस्चनों को पूरा किया है और मैं उमीद करती हूं कि आपको यह वीडियो काफी अच्छी लगी होगी तो प्लीज अगर आपको सच में यह वीडियो बहुत अच्छी लगी है तो प्लीज आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा लाइक कीजिएगा कमेंट कीजिएगा और शेयर कीजिएगा तो आज के लिए इतना ही थैंक्यू है वे गुड़ डे